नमस्कार, studyiq ias में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम है Vasu Katara and I welcome you to the Indianomics series. हम इस सीरीज के तहत इंडियन इकोनॉमिक्स, भारतीय अर्थव्यवस्था के सबसे महत्वपूर्ण बिंदु कर रहे हैं, सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक्स पढ़ रहे हैं जो कि आपके UPSC एग्जाम में प्रीलिम्स मेंस में पूछे जा सकते हैं। आज के सेशन के अंदर हम FRBM Act पढ़ने जा रहे हैं जो प्रीलिम्स से ज्यादा मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है। अब आप पहले एक स्टोरी सुने, उसके बाद ये FRBM Act है क्या इसके बारे में बताऊंगा। स्टार्टिंग में I will be discussing a story with you, आपके साथ एक स्टोरी मैं डिस्कस करूं। सुनो ध्यान से। FRBM Act नाम का सरकार एक कानून लेकर आई 2003 के अंदर। मकसद क्या था इस कानून का? गवर्नमेंट चाहती थी कि इंडिया के अंदर फिस्कल डिसिप्लिन बढ़े सरकार का। सेंटर गवर्नमेंट या गवर्नमेंट जो उधार लेती है इंडिया में, टारगेट बनाती है कि हम उधार इतनी रेंज में लेंगे और ले लेती है इतना। अब जब इतना ज्यादा बोरो कर लिया, हमने पिछली क्लासेस में एक टॉपिक डिस्कस किया है फिस्कल डेफिसिट का। फिस्कल डेफिसिट या राजकोषीय घाटा सरकार के ऊपर बहुत ज्यादा बढ़ने लगता है, गवर्नमेंट के ऊपर बहुत ज्यादा इंक्रीज हो जाता है। और क्योंकि सरकार के ऊपर फिस्कल डेफिसिट बहुत ज्यादा इंक्रीज हो जाता है तो नेक्स्ट गवर्नमेंट जो भी आएगी उनको उस पर इंटरेस्ट चुकाना पड़ेगा, ब्याज देना पड़ेगा, इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। अब खुद सोचिए, ये कहीं से भी सस्टेनेबल है क्या कि पिछले गवर्नमेंट ने जो उधार लिया है वो आने वाली गवर्नमेंट्स को चुकाना पड़े, या हम जैसे लोगों को, आम जनता को बोझ उठाना पड़े, इंटरेस्ट पेमेंट्स करनी पड़े। तो इसीलिए डेफिसिट या घाटे होने कभी भी सस्टेनेबल नहीं माना जाता किसी भी अर्थव्यवस्था के लिए। इसीलिए हम 2003 के अंदर FRBM Act लेकर आए थे। FRBM की फुल फॉर्म क्या है? फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी, फिस्कल राजकोषीय, जो सेंट्रल गवर्नमेंट फाइनेंस मिनिस्ट्री का काम है, फिस्कल मैनेजमेंट का, रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑब्वियसली जिम्मेदारी है, and budget management act, and budget, budget सरकार जो बजट बनाती है उसे प्रॉपरली मैनेज करेगी, मतलब it should not spend more money than what it is earning. जो कमा रहे हैं उससे ज्यादा ना खर्चें। और खर्चा तो चलो ठीक है, उधार लेके खर्चना पड़ रहा है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, because currently you don't have money in your pocket, that's why you are borrowing money so that you can fulfil your requirements. और इससे बचने के लिए FRBM Act India में हम लेकर आए हैं, ये बात याद रखिएगा। अच्छा, आप में से कई लोग आज पहली बार जुड़े हैं, वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स के अंदर फर्स्ट जरूर लिख के बताइएगा जो भी पहली बार जुड़े हैं हमारे इस सेशन में। मेंस के लिए टॉपिक बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, so please like the video. Now centre government ने एक कानून बना दिया कि आने वाली सरकारों के ऊपर एक जिम्मेदारी रहेगी। जिम्मेदारी के तहत सरकार बहुत ज्यादा बोरो नहीं करेगी, फिस्कल डेफिसिट और रेवेन्यू डेफिसिट जैसी दो प्रॉब्लम से बचेंगी। फिस्कल डेफिसिट मतलब जो गवर्नमेंट बोरो करती है कई बार ओवर बोरो कर लेती है, और रेवेन्यू डेफिसिट, रेवेन्यू डेफिसिट का मतलब है शॉर्ट टर्म नेचर के खर्चे सरकार ज्यादा से ज्यादा कर रही है, ऐसा नहीं होना चाहिए। गवर्नमेंट को लॉन्ग टर्म नेचर के इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएशन पे ध्यान देना चाहिए, रोड्स, हाईवे जो लंबे समय तक टिकते हैं, और रेवेन्यू डेफिसिट को मिनिमाइज करना है। तो प्रॉपर अब एक लॉ के तहत डिसिप्लिन बनाने के लिए, फिस्कल कंसोलिडेशन करने के लिए ये इंडिया में लाया गया है। अब मेंस में क्वेश्चन बनेगा FRBM Act के ऊपर, तो वहां पर उसके मेरिट्स या उसके ऑब्जेक्टिव तो लिखने होंगे ना, पर आपको अभी ऑब्जेक्टिव पता नहीं है, तो आइए एक एक करके पॉइंट वाइज मैनर में हम <clears throat> माफ कीजिएगा, पॉइंट वाइज मैनर में हम इस फ्लो चार्ट के माध्यम से, इस डायग्राम के माध्यम से देखते हैं। सबसे पहली बात तो ये इंटरजेनरेशनल इक्विटी क्रिएट करना चाहता है। Intergenerational equity, it feels a very difficult thing to understand, but it is not. Intergenerational मतलब एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन तक। हमारे पिता, हमारे दादा परदादा की पीढ़ियों ने बहुत ज्यादा कर्ज ले लिया, बोझ हमें उठाना पड़ रहा है। ये हो गया intergenerational debt. Intergenerational equity का मतलब है कि हमारी पीढ़ियों ने इतना ज्यादा उधार नहीं लिया कि हमारे ऊपर बोझ बन जाएगा। तो एक इक्विटी, एक इक्वालिटी की सिचुएशन बनी हुई है कि हमारे ऊपर ज्यादा इंपैक्ट क्रिएट नहीं कर रहा, इसीलिए इंटरजेनरेशनल इक्विटी को बढ़ावा देना बहुत ज्यादा जरूरी है। In fact long term macro economic stability के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। ऐसे कीवर्ड्स लिखने हैं, ये बड़े मुश्किल शब्द नहीं है, पर ये अट्रैक्टिव वर्ड्स हैं। आप क्या बता रहे हो? मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी, और किस टाइप की? लॉन्ग टर्म नेचर की, लॉन्ग टर्म नेचर की मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी। ऐसे टर्म्स लिखने हैं अपने एग्जाम के अंदर। These are the words which are to be used. आप बताओगे कि कैसे ये सरकार के फिस्कल इंपेडिमेंट्स को रोक रहा है, सरकार के फिस्कल इंपेडिमेंट्स को रोकेगा अगर आप FRBM Act को इंप्लीमेंट करोगे। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट बोरोज मनी, ठीक है ना, and when government borrows money, government को चुकाना पड़ेगा इंटरेस्ट उसके ऊपर, और वो interest is not a very constructive expenditure, कोई फायदा नहीं हो रहा ब्याज चुका के, उधार लिया है ब्याज देना पड़ रहा है। क्या उस ब्याज से, क्या उस इंटरेस्ट से आप रोड बना रहे हो, हाईवे बना रहे हो, हॉस्पिटल बना रहे हो, स्कूल बना रहे हो? No, this is just a regular expenditure which the government has to do. किसी भी हाल में खर्चना पड़ेगा। तो एक बात बताइए, जब उससे कुछ प्रोडक्टिव चीज क्रिएट हो ही नहीं रही है तो कहीं ना कहीं वो एक इंपेडिमेंट या कहीं ना कहीं वो एक बाधा है नहीं। इनफैक्ट सरकार चाहती है मॉनेटरी पॉलिसी के तहत आरबीआई को कहकर सरकार हमारे देश के अंदर लोगों के लिए लोन अवेलेबल कराए, ज्यादा से ज्यादा पैसा जनता के पास लोन में अवेलेबल हो, गवर्नमेंट को भी लोन मिले, गवर्नमेंट भी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स में खर्चे, और ऊपर से सरकार उधार लिए जा रही है ताकि फ्यूचर इंटरेस्ट पे करना पड़े गवर्नमेंट को। तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट के ऊपर एक बर्डन नहीं पैदा करेगा क्या? अच्छा, एक और बात है, हम चाहते हैं इंडिया में ट्रांसपेरेंसी बने फिस्कल कंसोलिडेशन के माध्यम से। अरे जनता को पता तो रहे गवर्नमेंट बोरो कर रही है तो क्यों कर रही है, किस पर्पस के लिए कर रही है, कहां इस्तेमाल करेगी। एक पूरा ट्रांसपेरेंट फिस्कल मैनेजमेंट सिस्टम हमारे देश के अंदर हो और जिससे सरकार का प्रॉपरली डेट मैनेजमेंट हो सके। कितना उधार कब लिया जा रहा है, एक लिमिट से ज्यादा तो नहीं दिया लिया जा रहा, इस चीज को देखा जाए। और कभी कभार ऐसा होता है कि कोई एक्सटर्नल कलैमिटी आ जाती है, कोई वॉर आ गई, कोविड जैसी सिचुएशन आ गई, कोई युद्ध हो गया, एग्रीकल्चर में डिस्ट्रेस आ गया, एग्रीकल्चर डिस्ट्रॉय हो गया, बारिश हुई नहीं, फसल खराब हो गई, उस टाइम पे सरकार को उधार लेके खर्चना पड़ता है जनता की भलाई के लिए। Government has to borrow and spend for the welfare of the public. अब उस टाइम पे तो गवर्नमेंट को खर्चना ही पड़ेगा, बट एक लिमिट से ज्यादा नहीं खर्चना, उसको प्रॉपरली रेगुलेट करना जरूरी है। जब तक प्रॉपरली रेगुलेट नहीं करोगे इट बिकम्स प्रॉब्लमेटिक। इसलिए FRBM Act बनाया गया था ताकि हम प्रॉपरली रेगुलेट कर सके, सेंट्रल गवर्नमेंट बोरो ना करे एक लिमिट से ज्यादा, चाहे आरबीआई से चाहे जनता से, वरना देश की मॉनेटरी पॉलिसी भी खराब हो जाती है, मॉनेटरी पॉलिसी भी स्टेबल नहीं रहती, राइट। टेम्पररी मिसमैच के लिए पैसा ले सकते हो, बट ये नहीं कि सिर्फ आरबीआई से ही पैसा उधार पे लिए जा रहे हो या लोगों से पैसा उधार पे लिए जा रहे हो। गवर्नमेंट को हर तीन तीन महीने में क्वार्टरली बेसिस पर रिव्यू करना चाहिए कि कितना उनका रेवेन्यू हो सकता है अगले क्वार्टर का, इस बार कितना था, कितना उनका एक्सपेंडिचर हो सकता है, इस बार कितना था, और जानकारी पार्लियामेंट में टाइम टू टाइम बेसिस पे देनी चाहिए, क्योंकि जनता को जानना जरूरी है why government is spending this much money. इसीलिए गवर्नमेंट को बजट के साथ साथ तीन डॉक्यूमेंट्स हैं जो हमारे पार्लियामेंट में पेश करने होते हैं, और ये प्रीलिम्स में पूछा जा चुका है। ये क्वेश्चन एग्जैक्टली जो मैं अब आपको बताने वाला हूं, that as per FRBM Act three such documents are there which shall be put before the both houses of parliament. Centre government को दोनों हाउसेस के सामने दो डॉक्यूमेंट, लोकसभा प्लस राज्यसभा के सामने तीन डॉक्यूमेंट, पार्डन मी, दोनों हाउसेस के सामने तीन डॉक्यूमेंट रखवाने हैं। अब वो कौन से कौन से डॉक्यूमेंट है उनका मैं आपको नाम बता रहा हूं। एक तो मीडियम टर्म पॉलिसी को ट्रैक करने के लिए सरकार की, कि सरकार सही से फिस्कल पॉलिसी चला रही है नहीं चला रही, उसको देखने के लिए medium term fiscal policy statement, medium term fiscal policy statement सबसे पहले तो ये बनाया जाता है, medium term fiscal policy statement ये बनाया जाता है। सेकंड हो गया आपका macro economic framework statement, macro economic framework statement, macro economic framework framework statement statement. इसमें देश की मैक्रो इकोनॉमिक कंडीशन, पूरे देश की कंडीशन, देश पे कितना उधार है, बेरोजगारी कितनी है, अनएम्प्लॉयमेंट लेवल कितना है, और इसके साथ साथ गवर्नमेंट कितना रेवेन्यू जनरेट कर पा रही है, सारी बात बताई जाती है कि ऑन एन एवरेज कंट्री की सिचुएशन, इकोनॉमिक सिचुएशन कैसी चल रही है, मैक्रो इकोनॉमिक फ्रेमवर्क स्टेटमेंट में पता चलता है। ये आपको याद रखना है। ऐसी ही सरकार की ऑनगोइंग और आने वाली फिस्कल पॉलिसी स्ट्रेटजी क्या होगी, वो फिस्कल पॉलिसी स्ट्रैटेजी स्टेटमेंट से पता चलता है। और यार ये ना आपके प्रीलिम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि प्रीलिम्स में एग्जैक्टली क्वेश्चन पूछा जा चुका है medium term fiscal policy statement पे। So it becomes very important for you to remember all the three names as I have mentioned here. इन तीनों को याद रखना बहुत जरूरी है। हिंदी में बोलूं तो एक बार हिंदी में सुन लें। केंद्र सरकार संसद के दोनों सदनों में तीन बयान या तीन स्टेटमेंट रखेगी। पहला है आपका मध्यवर्ती राजकोषीय नीति, या जो आपका medium term fiscal policy statement है। दूसरा है राजकोषीय नीति रणनीति विवरण, फिस्कल पॉलिसी स्ट्रेटजी स्टेटमेंट। और तीसरा है आपका मैक्रो इकोनॉमिक फ्रेमवर्क स्टेटमेंट, जो कि आपका हर साल सरकार को देना होता है और हमारे देश के अंदर जो आर्थिक स्थिति है उसके बारे में बताना होता है, राइट। तो ये तीनों आपके देश के अंदर एक एक साल के अंदर बजट के साथ पेश किए जाते हैं। बजट जिस जिस समय पेश किया जाता है उसके साथ साथ तीन डॉक्यूमेंट्स और पेश किए जाते हैं और ये क्वेश्चन बन चुका है। अगेन आप मेरे साथ टेलीग्राम पे कनेक्ट हो सकते हैं स्टूडेंट्स, अभी सेशन चल रहा है हमारा, मैं बस बता दूं how to connect with me on Telegram. Vasu Katara study IQ, मेरे हैंड रिटन नोट्स हैं प्रीवियस लेक्चर के, आप यहां से प्राप्त कर सकते हैं, आपको बहुत ज्यादा हेल्पफुल होंगे। हमारी आने वाली क्लासेस की वीडियोस आपको यहां से देखने मिलेगी और आपको बहुत इंपॉर्टेंट अलग अलग चीजों की जानकारी यहां से मिलेगी। बच्चा पूछे सर जी केवाईसी क्या होता है? केवाईसी मतलब नो योर कस्टमर। और अभी जो पढ़ा रहा हूं कृपया उस पर ध्यान दे लें, आपके भविष्य का सवाल है, अपने भविष्य को खराब ना करें, अच्छा बेटर फ्यूचर बनाएं। और आपके बेटर फ्यूचर के लिए ही studyiq के द्वारा कोर्सेज लॉन्च किए गए हैं UPSC Preparation के लिए। Now I teach economics in these batches. 2025 का बैच तो आज से ही शुरू हो रहा है शाम छह बजे से, pure English pure Hindi bilingual. आप 2024 2025 इन दोनों अलग अलग ईयर्स के UPSC सिविल सर्विस एग्जाम की तैयारी कर सकते हो। 2024 का जो बैच है वो 2.5 इयर्स तक वैलिड रहेगा, 2025 का बैच 3 इयर्स तक वैलिड रहेगा। 2024 के बैच में और 25 के बैच में दोनों में बुक्स मिलेंगी, प्रीलिम्स और मेंस की टेस्ट सीरीज मिलेंगी। बुक्स 15 से ज्यादा मार्केट में लेने जाओगे 4-5 हजार की तो किताबें आ जाएंगी, वो आपको मिल रहा है। प्रीलिम्स और मेंस की टेस्ट सीरीज भी इंक्लूडेड है, प्रीलिम्स और मेंस के लिए क्रैश कोर्स प्रोग्राम भी इंक्लूडेड है, so that you can succeed. And it is my assurance to you कि आप पूरी मेहनत करेंगे हमारे साथ तो आपका 2024 का प्रीलिम्स भी क्लियर होगा, मेंस भी क्लियर होगा। आंसर राइटिंग पे बहुत डीप फोकस हम करते हैं, पहले लाइव क्लास में पढ़ाते हैं टॉपिक, फिर उनकी आपको रिकॉर्डिंग्स भी मिलती है, कितनी भी बार देख सकते हो, और आंसर राइटिंग आपसे करवाते हैं। क्वेश्चन दिया जाता है क्लास में आपको, डेली आंसर राइटिंग प्रैक्टिस होती है। 60 से 70 लोगों की टीम है, evaluation team, who has been associated with the best of the best in the UPSC arena, और वो अब हमारे साथ काम कर रहे हैं, आपके लिए बेस्ट आंसर चेकिंग करते हैं, इवैल्यूएशन देते हैं, फीडबैक देते हैं। अब एडमिशन कैसे लेना है? Go to the StudyIQ app, StudyIQ website. 2024 का बैच 29,999 में अवेलेबल है। अब आप कहोगे सर यहाँ तो 45,000 लिखा है। No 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 no, just apply Vasu live admission discount code, आपके लिए वो अवेलेबल हो जाएगा।
Vasu live admission discount code use करके 29,999 का पड़ेगा, ये बात ध्यान रखिएगा। 2025 का जो बैच है वो 35,999 का है। बुक्स, लाइव क्लासेस, प्रीलिम्स और मेंस की टेस्ट सीरीज, प्रीलिम्स और मेंस का crash course, recordings, mentorship. Mentorship मतलब हमारे मेंटर्स आपके साथ 24/7 फोन कॉल, व्हाट्सएप के माध्यम से कनेक्टेड रहेंगे। Any doubt, any question you have, they will take it up. आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे, असिस्टेंस प्रोवाइड करेंगे। So just apply Vasu live admission discount code, और कोई कोड लगाने की जरूरत नहीं है। हमारे काउंसलर से बात कर सकते हो, काउंसलर को भी बोल दीजिएगा कि आप वसु लाइव कोड लगाना चाहते हो और कोई कोड यूज नहीं करना चाहते। कोड क्यों है? क्योंकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिले और मेरी पर्सनलाइज गाइडेंस मिल सके आपको। जब आप उसको अप्लाई करते हैं तो मेरे को इन्फॉर्मेशन आती है to guide you, to give you complete information. Daily आपके साथ कनेक्ट होकर आपकी स्ट्रैटेजी बनाने में हेल्प करना, आपको टाइम टेबल में हेल्प करना। Take the benefit as I can actually help you in preparing better in a better way for UPSC civil service exam. तो अब आपको मैंने बताया कि देश की फिस्कल पॉलिसी स्टेटमेंट के तहत ये तीन डॉक्यूमेंट निकाले जाते हैं, ये एग्जाम में सवाल बन सकता है। अच्छा, 2003 में कानून तो आया था, पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम हुई कि 2003 के कानून को पालन नहीं कर सके। We could not follow the provisions. Actually 2007-8 के अंदर ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस आई नॉर्थ अमेरिका के अंदर, यूरोप के अंदर, नॉर्थ अटलांटिक फाइनेंशियल क्राइसिस भी कहते हैं इसे। फाइनेंशियल क्राइसिस में कई सारे बैंक अमेरिका में बंद पड़ गए, रातों रात बंद पड़ गए बैंक्स, चलते चलते banks finished. Lehman Brother was one example. अब हमने कहा था कि दुनिया के अंदर हम बैंकिंग एक्टिविटी को तो बढ़ावा दे ही रहे थे उस टाइम पर ग्लोबल लेवल पर। हमने ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस इंडिया ने भी सामना किया और हमने कहा कि हम अपने एफआरबीएम के पाथ पे चलते रहेंगे, मतलब फिस्कल कंसोलिडेशन के पाथ पे चलते रहेंगे, मतलब उधार ज़्यादा नहीं लेंगे, खर्चा ज़्यादा नहीं करेंगे, जितना पैसा कमाएंगे उसी को खर्चेंगे। We won't take more money in the form of borrowings. But एक रिसेशन आया। रिसेशन के टाइम पर प्रॉब्लम ये होती है कि अगर आपको नेशनल इनकम का कॉन्सेप्ट याद है, C plus I plus G plus X minus M मैंने बताया था नेशनल इनकम जब मैं पढ़ा रहा था कि देश की इनकम नापनी है, इस मेथड से नाप सकते हो। इसमें मैंने बताया था सरकार जो खर्चा करती है वो देश की इनकम को बढ़ाने के लिए जरूरी है, देश को रिसेशन के अंदर से बाहर लाने के जरूर, लिए जरूरी है। To pull the country out of recession it's important that government should continue its expenditure as the private expenditure fell because of recession. मंदी के हालात थे, बैंक्स लोन कम दे रहे थे और एक फाइनेंशियल क्राइसिस इंडिया में भी बनने लगी थी। तब गवर्नमेंट ने बीड़ा उठाया कि हम खर्चा करेंगे। अब गवर्नमेंट खर्चा करेगी, उसके रिसोर्सेज इतने हैं, खर्चा हो रहा है इतना, more than what the government is earning.
सरकार कहां से लाएगी? सरकार को उधार लेना पड़ेगा। उस टाइम पे काफी उधार, काफी ज्यादा सरकार ने बोरो किया। अब देखो 2020-21 कोविड आ गया, फिर से सरकार को कोविड नाइनटीन की वजह से पैसा उधार लेना पड़ा, खुद खर्चना पड़ा, बिकॉज प्राइवेट सेक्टर तो बिल्कुल पैसिव हो गया था ना इस टाइम पर, प्राइवेट सेक्टर के पास पैसा बचा नहीं था ज्यादा, तो इसीलिए गवर्नमेंट को और पैसा उधार पे लेके खर्चना पड़ा, और जिस वजह से देश का जो एक बैलेंस था, फाइनेंशियल बैलेंस, वो गड़बड़ा गया। इनफैक्ट अगर हम देखेंगे कि हमारा 2022-23 के अंदर गवर्नमेंट के फिस्कल डेफिसिट 6% के आसपास, 2021-22 में 6% के आसपास, which is considered to be high. हमें 3% तक रखना है और यहाँ पे 6-6% अगर फिस्कल डेफिसिट जाएगा तो कैसे काम चलेगा, खुद ही सोचिए। तो इसीलिए हमने कहा कि हम इसे रिवैम्प करेंगे। रिवैम्प का काम तो पहले ही शुरू कर दिया था हमने, बट अल्टीमेटली इंडिया को अब मोर देन एवर जरूरत है कि अपने खर्चों को बैलेंस करे, अपनी उधारी को एक लिमिट तक रखे, 6% से कम लेकर आए फिस्कल डेफिसिट को, 3% से भी कम और 3% से भी नीचे जा सके। That is why government is expecting that it should reform this law. इसके लिए एन के सिंह कमिटी को भी बनाया गया था। एन के सिंह एक रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर हैं। एन के सिंह साहब इंडिया के एक मिनिस्टर ऑफ पार्लियामेंट भी रह चुके हैं और फाइनेंस कमीशन को हेड कर चुके हैं। एन के सिंह जी के तहत एक कमेटी बनाई थी हमने। इस कमेटी की रिकमेंडेशन या सिफारिशों के हिसाब से नया एक draft debt management and fiscal responsibility bill 2017 में इंट्रोड्यूस हुआ। तो आप क्रोनोलॉजी समझें, 2016 में कमेटी बनाई गई, एन के सिंह कमेटी। किससे रिलेटेड है? फिस्कल कंसोलिडेशन या सरकार के बजट मैनेजमेंट से जुड़ी हुई है। इन्होंने एक कानून पेश किया 2017 में FRBM Act 2003 को रिप्लेस करने के लिए। इसका नाम था debt management and fiscal responsibility bill. ये 2017 में पेश किया गया, debt management and fiscal responsibility bill, fiscal responsibility, financial responsibility, FRBM का ही अपग्रेडेड वर्जन था। और अब मैं बिल इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अभी ये बिल फॉर्म में 2017 में आया। FRBM Act पुराने वाले को रिप्लेस करने के लिए सबसे नोटेबल रिकमेंडेशन इनकी थी। इन्होंने, कमेटी ने गवर्नमेंट्स को बोला कि आप अपने फिस्कल और रेवेन्यू टारगेट्स को, डेफिसिट टारगेट्स को अचीव करें, ठीक है ना, कि आपका प्राइमरी टारगेट है कि फिस्कल पॉलिसी को ऐसे लागू करें कि अपने घाटे पूरे करें, जहां पर 60% debt to GDP ratio Indian government को इन्होंने दिया। अब ये आप पूछेंगे डेट टू जीडीपी रेशो क्या है, कितना सरकार के ऊपर, सरकारों के ऊपर बल्कि सेंटर और स्टेट गवर्नमेंट्स के ऊपर उधार है देश की जीडीपी के कंपैरिजन में। पाकिस्तान के ऊपर debt to GDP ratio is very high, UK के ऊपर, यूएसए के ऊपर 100% से भी ज्यादा है।
डेट टू जीडीपी रेशियो मतलब कितना कर्जा आपने लिया हुआ है in comparison to your economic size, the size of your GDP. India का डेट टू जीडीपी रेशियो इन्होंने कंट्रोल करने की बात करी और कितनी बनाने की बात करी, इन्होंने कहा 60% होना चाहिए, 60% होना चाहिए। इनके रिकमेंडेशंस के हिसाब से गवर्नमेंट को, सेंट्रल गवर्नमेंट को टारगेट करने बोला दैट 40% सेंट्रल गवर्नमेंट का और 20% स्टेट गवर्नमेंट का, मैक्सिमम 60%, इससे ज्यादा नहीं। इससे ज्यादा होगा तो फ्यूचर गवर्नमेंट्स को प्रॉब्लम हो सकती है। इसलिए इंडिया का debt to GDP ratio balance में बनाए रखने की बात करी कि इससे ज्यादा होगा, देखो देश की जीडीपी साइज बढ़े, जैसे जैसे बढ़ रही है वैसे वैसे सरकार को उधार भी ज्यादा लेना पड़ेगा, सरकार को डेट भी ज्यादा लेना पड़ेगा, बट हमें एक लिमिट पे रखना है, बैलेंस बना के रखना है इंडिया के डेट टू जीडीपी रेशो को। और इस साल के इकोनॉमिक सर्वे 2023 ने इसी पर बोला है कि इंडिया का डेट टू जीडीपी रेशो है, it has seen modest rise, average increase रहा है इन द लास्ट 15 इयर्स। मतलब पिछले 15 सालों में बहुत तेजी से हमारा डेट टू जीडीपी रेशो नहीं बढ़ा, एक लिमिट में है। सरकार का debt to GDP ratio modest level पर बढ़ा है और ये आपके प्रीलिम्स में क्वेश्चन के तौर पे पूछा जा सकता है। 2005 के अंदर डेट टू जीडीपी रेशो हमारा 81% था। सोचो, a comparison of the change in the centre government debt to GDP ratio, increase is very modest, 81% से 84 रहा है, पर it is still very high. 60% पे लाने की बात कर रहे हो और 81% के ऊपर हो, 80% के आसपास, 84% के आसपास हो। पिछले 15 साल में हमने कोशिश करी है कि डेट टू जीडीपी रेशो कम हो, पर उसका कुछ खास फायदा नहीं हुआ, इंक्रीज ही हुआ है, और इंक्रीज भी एक मॉडेस्ट इंक्रीज है, not a very high amount, but ठीक है, इसे कम करना है, इसे 60% ले जाना है। अब आपको अगर मैं ग्लोबल लेवल पे कंपैरिजन बताऊं, ये देखो जरा बाकी देशों का डेट टू जीडीपी रेशो, ये जो रेड कलर है ये है पास्ट डेटा, ये जो ब्लू कलर है ये अभी का डेटा। इंडिया का 81% था 2005 में debt to GDP ratio, India का 2021 में 84% आ गया है debt to GDP ratio, right. और क्योंकि हमारा debt, debt to GDP ratio इतना कम, इतना ज्यादा लेवल पे और इसको कम करके 60% पे ले जाना है, it is the responsibility of the government to manage its debt. RBI पहले मैनेज करता था सरकार का, public debt management office RBI के तहत होता था, पर अब सेंटर गवर्नमेंट फाइनेंस मिनिस्ट्री चाह रही है वो खुद मैनेज करे। बाकी देशों का हाल देखो, अमेरिका का 95%, चाइना 72%, ब्राजील 93%, फ्रांस 113%, यूके 95%, यूएस 128%। वो यूके था 95% वाला, यूएस 128%।
इंडिया फिर भी 84 है। अब ग्रोथ के लिए आपको उधार फ्यूल के तौर पे यूज करना पड़ता है, डेट फ्यूल के तौर पे लेना पड़ता है टू इंक्रीज योर ग्रोथ, ठीक है ना। अब आप कहोगे सर इतना ज़्यादा, ये तो बात जम नहीं रही, और क्या ये इससे भी ऊपर गया है? पैंडेमिक ईयर जो था ना हमारा फाइनेंशियल ईयर 21, इंडिया का डेट टू जीडीपी रेशो 89.6% हो गया था। Now we are we we have seen the fall, 84% आया है, बट 89%, 90% तो बहुत ज़्यादा है। इसलिए धीरे धीरे इसे कम करना है, हमें फिस्कल कंसोलिडेशन करना है जनरल गवर्नमेंट का। ये मेंस के अंदर हमें पॉइंट लिखना होता है, we have to do fiscal consolidation, fiscal consolidation of the general government. अब आप कहोगे जनरल गवर्नमेंट क्या है, ये एग्जाम में सवाल बन सकता है। जनरल गवर्नमेंट का मतलब है सेंटर गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट्स का मिला के डेट, जनरल गवर्नमेंट डेट कहा जाता है। तो जनरल गवर्नमेंट जब हम बोलते हैं मतलब हम सेंटर गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट्स को एक साथ एक बाश, एक वर्ड से, एक टर्म से डिनोट कर रहे हैं। General government, it has to be packed down to 60%, उससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। और कितना है? 80 प्लस परसेंटेज है। So it's important for us to manage it. Ultimately सरकार को जो वेस्टफुल एक्सपेंडिचर है उन्हें कम करना होगा अपने डेट को मैनेज करने के लिए। 2023 तक टारगेट मीट करना था, पर मुझे लगता है 2027-28 तक ही टारगेट मीट हो पाएगा। एक और बात कही है एनके सिंह साहब ने कि देखो देश में फिस्कल मॉनेटरी पॉलिसी के लिए मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी बना दी, उर्जित पटेल कमेटी की रिकमेंडेशन के बेसिस पर। ये क्वेश्चन बन सकता है। फिस्कल पॉलिसी के लिए कोई ऑटोनॉमस कमेटी कौन सी है? मतलब पहले क्या होता था, आरबीआई के गवर्नर ही देश की मॉनेटरी पॉलिसी डिसाइड करते थे। अरे कोई डिक्टेटरशिप थोड़ी ना है कि एक ही इंसान देश की पॉलिसी चला रहा है, ये तो प्रॉपर एक्सपर्ट्स की कमेटी की रिकमेंडेशन के बेसिस पर होना चाहिए ना, एक पर्सन क्यों? तो छह लोगों की अब एक मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी बना दी है जो आरबीआई के सारे फैसले मॉनेटरी पॉलिसी से जुड़े हुए, राजकोषीय मौद्रिक नीति से जुड़े हुए जितने भी फैसले हैं वो छह लोग मिलकर लेते हैं। पर राजकोषीय नीति के लिए, फिस्कल पॉलिसी के लिए there is no such committee. एक ऑटोनॉमस फिस्कल काउंसिल होनी जरूरी है। Government should create an autonomous fiscal council जहां पर एक चेयरमैन और दो मेंबर हो जो कि सेंटर गवर्नमेंट अपॉइंट करे। इनकी रिकमेंडेशन थी और ये मेंस में पूछी जा सकती है, autonomous fiscal council. This can be asked in mains exam कि हमें ऑटोनॉमस फिस्कल काउंसिल बनानी है, एक चेयरपर्सन, दो मेंबर्स, चार साल का इनका टेन्योर, ये रिकमेंडेशन दी थी। फोर इयर्स का इनका टाइम पीरियड होगा, चार चार साल के बाद चेंज होते रहेंगे लोग। ये रिकमेंडेशन दी थी। क्या होगा इस ऑटोनॉमस फिस्कल काउंसिल का काम? देश की फिस्कल पॉलिसी कोई एक बंदा, एक पर्सन, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस से एक डिपार्टमेंट नहीं बनाएगा, एक्सपर्ट्स की रिकमेंडेशन के बेसिस पे बनाए जाएंगे। आने वाले साल का फोरकास्ट किया जाएगा कि सरकार को कितना उधार लेना पड़ सकता है, क्या सरकार की फिस्कल स्ट्रैटेजी हो, और अगर गवर्नमेंट ने टारगेट बनाया let's say 5% fiscal deficit रखने का, तो कौन से कौन से केस में उसे एस्केप किया जा सकता है, इसके रिगार्डिंग एस्केप क्लॉज भी यही मैनेज करेंगे। हालांकि एन के सिंह कमेटी ने एस्केप क्लॉज की बात करी है कि एग्रीकल्चर डिस्ट्रेस है, कि फसल खराब हो गई, कोविड पैंडेमिक जैसा कोई पैंडेमिक आ गया, कुछ भी है, गवर्नमेंट कोलैप्स हो गई, वॉर हो गया, देश की सिक्योरिटी को कोई खतरा है, तब तो सरकार को दबा के पैसा खर्चना होगा। गवर्नमेंट तब डेविएट कर सकती है अपने पाथ से, फिस्कल कंसोलिडेशन के रास्ते से। सरकार जिस रास्ते पे चल रही है उस रास्ते से हटकर देश को बचा सकती है ऐसी दुविधाओं से। तो एक फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करी डेफिसिट टारगेट के बेसिस पर, ये प्रोवाइडेड फ्लेक्सिबिलिटी। जो कमेटी बनाई गई थी उन्होंने शुरुआत में तो एस्केप क्लॉज 0.5% का रखा, फिस्कल डेफिसिट का 0.5% कि मान लो सरकार ने कहा 5% इस साल फिस्कल डेफिसिट रहेगा, तो 4.5% से 5.5% के बीच में रेंज रह सकती है कि 5 बोला था 4.5 हो गया या 5.5 हो गया, इतना चलता है, उससे ऊपर गया then it will be a major problem. अगर उससे ऊपर गया तो उस रेंज में, उस रेंज के विद इन रहता है तो ये ठीक ठाक माना जाएगा, उस रेंज के विद इन रहता है तो ये ठीक ठाक माना जाएगा। प्लीज इस चीज को याद रखिएगा। आशा करता हूं आपको ये कॉन्सेप्ट समझ आया होगा। अब हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर बात करेंगे डेट टू जीडीपी रेशो के बारे में। आप जरूर से हमारे कोर्सेज में, UPSC कोर्सेज में एडमिशन ले सकते हैं। फॉर बेस्ट गाइडेंस मैंने आपको बताया Vasu live admission discount code use करना है और Vasu Katara study IQ Telegram group है, बॉटम पे आप देख सकते हैं, इस पर जुड़कर आप तैयारी कर सकते हैं। शुक्रिया सेशन को देखने।